आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार। समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। मध्यप्रदेश हाईकोर्ट ने चिकित्सा शिक्षा में ओबीसी को सत्ताईस फीसदी आरक्षण देने के फैसले पर रोक लगाई। रंगों का पर्व होली आज से शुरू, आज होगा जगह जगह होलिका दहन। आवासीय योजना पर जीएसटी की नई दरें लागू होंगी और पांचवें सैफ महिला फुटबॉल प्रतियोगिता के सेमीफाइनल में आज भारत का मुकाबला बांग्लादेश से होगा। अब समाचार विस्तार से। जबलपुर हाईकोर्ट ने मध्यप्रदेश सरकार के अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी को सत्ताईस फीसदी आरक्षण देने संबंधी फैसले के अमल पर रोक लगा दी है। गौरतलब है कि प्रदेश सरकार ने आठ मार्च को ओबीसी को चौदह फीसदी से बढ़ाकर सत्ताईस फीसदी आरक्षण देने संबंधी अध्यादेश जारी किया था। कल हाईकोर्ट में सुनवाई के दौरान जस्टिस आर एस झा और जस्टिस संजय द्विवेदी की युगलपीठ ने सुनवाई करते हुए इस मामले में सरकार का पक्ष जाना। मामले की अगली सुनवाई चार हफ्ते बाद होगी, तब तक इस आदेश पर रोक जारी रहेगी। जबलपुर निवासी अशिता दुबे और भोपाल की दो अन्य छात्राओं ने पिछड़े वर्ग के लिए निर्धारित आरक्षण बढ़ोतरी को असंवैधानिक बताते हुए ये याचिका दायर की थी। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का हवाला देते हुए उन्होंने उच्च न्यायालय युगलपीठ को बताया कि किसी भी स्थिति में कुल आरक्षण पचास प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। गौरतलब है कि सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण के साथ ही प्रदेश में कुल आरक्षण तिरसठ प्रतिशत हो गया था। उधर मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अदालत के आदेश पर कहा कि हम विधि विशेषज्ञों से सलाह मशौरा कर निर्धारित समय सीमा में अपना जवाब पेश करेंगे। कांग्रेस ने लोकसभा चुनावों के लिए नौ उम्मीदवारों की छठी सूची जारी कर दी है। इस सूची में महाराष्ट्र के सात और केरल के दो उम्मीदवारों के नाम हैं। पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति ने कल इन उम्मीदवारों के नामों को अंतिम रूप दिया। इसके साथ ही कांग्रेस लोकसभा चुनावों के लिए अब तक एक सौ छियालीस उम्मीदवारों की घोषणा कर चुकी है। खंडवा जिले में लोकसभा निर्वाचन को संपन्न कराने के लिए कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी विशेष गढ़पाले ने निर्वाचन कार्य से जुड़े सभी पक्षों को प्रशिक्षण देने के लिए विशेष कार्यक्रम तैयार किया है। इस संबंध में आज दोपहर तीन बजे से सूचना प्रौद्योगिकी और कम्प्यूटर संबंधी कार्य में संलग्न अधिकारियों कर्मचारियों का प्रशिक्षण होगा। इसके बाद शाम साढ़े चार बजे मीडिया प्रतिनिधियों के लिए भी प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जाएगा।
उधर अलीराजपुर जिले के अलीराजपुर और जोबट विधानसभा क्षेत्र के मतदान केन्द्रों के पीठासीन और मतदान दल अधिकारियों का निर्वाचन संबंधी प्रशिक्षण कल आयोजित किया गया। इसमें प्रशिक्षण के संबंध में जानकारी दी गई। कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी शमीमुद्दीन ने बताया कि प्रशिक्षण में अनुपस्थित रहने वाले कर्मचारियों को कारण बताओ नोटिस जारी किया जाएगा। जिले में लोकसभा चुनाव निर्वाचन के लिए मतदाता जागरूकता अभियान के अंतर्गत भगौरिया हाट बाजार में जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। प्रदेश में आज होलिका दहन का पर्व परंपरागत हर्षोल्लास से मनाया जाएगा। इसी के साथ रंगों का पर्व होली शुरू हो जाएगा, जो पांच दिनों तक चलेगा। आज रात होली जलाई जाएगी। अगले दिन कल लोग एक दूसरे पर रंग, गुलाल और अबीर डालकर होली की शुभकामनाएं देंगे। होली के अवसर पर आज इंदौर के राजवाड़ा में शाम को होलकर राजवंश की परंपरानुसार पूजा होगी। होलिका दहन के लिए अनेक समाजसेवी संगठनों ने गोबर के कंडों का उपयोग किए जाने की अपील की है। इस बार पेड़ काटने से बचाने के लिए भोपाल में वन विभाग के सहयोग से गो काष्ठ का विक्रय किया जा रहा है। जबलपुर में भी गोबर से बनी लकड़ी का उपयोग होलिका दहन में किया जाएगा। उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में आज संध्या आरती के दौरान भगवान महाकालेश्वर को गुलाल चढ़ाया जाएगा। इसके बाद देर शाम होलिका दहन होगा। होली के अवसर पर प्रदेशभर के बाजारों में दुकानों को विशेष रूप से सजाया गया है, जहां रंग, गुलाल, पिचकारियों को खरीदने वालों की भीड़ बढ़ रही है। भोपाल, नरसिंहपुर सहित प्रदेश के अन्य जिलों में जिला प्रशासन ने नागरिकों से होली का त्यौहार शांतिपूर्ण तरीके से मनाने की अपील की है। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा AIR न्यूज ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं। वस्तु और सेवा कर जीएसटी परिषद ने कल नई दिल्ली में आवासीय संपत्ति से संबंधित वस्तु और सेवा कर की दर में एक नए परिवर्तन योजना को मंजूरी दी है। इसके तहत आवासीय परियोजना बनाने वाले अपने निर्माणाधीन मकानों के लिए बिना इनपुट टैक्स क्रेडिट के नई संशोधित कम दर का चुनाव कर सकते हैं या इस पर लागू पुरानी दर पर भी बने रह सकते हैं। राजस्व सचिव अजय भूषण पांडे ने बताया कि इस साल अप्रैल या इसके बाद शुरू होने वाले आवासीय परियोजनाओं के निर्माणकर्ताओं को पिछले महीने जीएसटी परिषद द्वारा अनुमोदित वस्तु और सेवा कर की नई दर को स्वीकार करना होगा। उन्होंने कहा कि इकतीस मार्च के बाद या इससे पहले शुरू हुई अन्य मकान परियोजनाओं के लिए जीएसटी विकल्पों की अन्य विकल्पों का चुनाव भी किया जा सकता है। मुरैना जिले में पुलिस ने वाहन चेकिंग के दौरान लगभग पचास किलो चांदी के आभूषण जब्त किए हैं। जिले के अल्लावेली की चौकी पर तलाशी के दौरान एक वाहन से ये आभूषण जब्त किए गए। इस संबंध में पुलिस द्वारा कार्रवाई की जा रही है।
पांचवें सैफ महिला फुटबॉल टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में आज भारत का सामना बांग्लादेश से होगा। नेपाल के बिराटनगर में ये मैच दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होगा। ग्रुप चरण में मालदीव को छह शून्य और श्रीलंका को पांच शून्य से हराकर भारत शीर्ष पर रहा। 2010 में टूर्नामेंट के शुभारंभ के बाद से भारत कभी नहीं हारा और उसने चारों बार खिताब जीता है। पिछले बार 2016 में भारत ने बांग्लादेश को तीन एक से हराकर खिताब जीता था। सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से पहला सेमीफाइनल नेपाल और श्रीलंका के बीच खेला जाएगा। फाइनल मुकाबला शुक्रवार को खेला जाएगा। अब बात मौसम की। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश में गर्मी बढ़ने लगी है। दिन का तापमान चौंतीस डिग्री से अधिक हो गया है। पिछले अड़तालीस घंटे में तापमान में छह दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हुई है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार आगामी दिनों में तापमान और अधिक बढ़ेगा। इसका कारण हवा का रुख उत्तर पूर्व की दिशा में होने को माना जा रहा है। इसके साथ ही राजस्थान और छत्तीसगढ़ में बने विक्षोभ के खत्म होने से भी तापमान में बढ़ोतरी हो रही है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सीबीएसई ने निर्णय किया है कि इस साल से दसवीं की मार्कशीट और सर्टिफिकेट एक ही कागज पर दिए जाएंगे। इसके अलावा वर्ष 2020 से पूरक लाने वाले छात्रों को तीन अवसर दिए जाएंगे। गोवा में भाजपा के नवनियुक्त मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आज विधानसभा में बहुमत साबित करेंगे। कल दिन और रात बारह बारह घंटों की समान अवधि के होंगे। अगले दिन यानी 22 मार्च से दिन बड़े और रातें छोटे होने लगेंगी। स्कूल शिक्षा विभाग ने सरकारी स्कूलों में शिक्षा सत्र 2019-20 के लिए अवकाश की घोषणा कर दी है। विद्यार्थियों के लिए सैंतालीस दिन का ग्रीष्मकालीन अवकाश रहेगा। दशहरे की छुट्टियां सात से दस अक्टूबर तक और दीपावली की छुट्टियां पच्चीस से तीस अक्टूबर तक रहेंगी। शिवपुरी जिले में होली का पर्व धूमधाम से मनाया जाएगा। जिले में सौ से अधिक स्थानों पर होलिका दहन होगी। पुलिस प्रशासन ने सुरक्षा को लेकर विशेष इंतजाम किए हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने आईपीएल मैचों की तारीखें घोषित कर दी हैं। ये टूर्नामेंट तेईस मार्च से शुरू होगा। भोपाल के मौसम विज्ञान केन्द्र में विश्व मौसम दिवस 22 मार्च को प्रदर्शनी आयोजित की जाएगी। इसमें मौसम आकलन के उपकरणों के बारे में विद्यार्थियों को बताया जाएगा। शिवपुरी जिले में जिला निर्वाचन अधिकारी ने मतदान केन्द्रों पर दी गई सुविधाओं का जायजा लिया। लोकसभा चुनाव की आचार संहिता के चलते इस साल उज्जैन में अखिल भारतीय टेपा सम्मेलन का आयोजन निरस्त कर दिया गया है। और हैदराबाद जयपुर सुपरफास्ट रेलगाड़ी का भोपाल में दस मिनट का हॉल्ट रहेगा। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। मध्यप्रदेश हाईकोर्ट ने चिकित्सा शिक्षा में ओबीसी को 27 फीसदी आरक्षण देने के फैसले पर रोक लगाई। रंगों का पर्व होली आज से शुरू, आज होगा जगह जगह होलिका दहन। आवासीय योजनाओं पर जीएसटी की नई दरें लागू होंगी और पांचवें सैफ महिला फुटबॉल प्रतियोगिता के सेमीफाइनल में आज भारत का मुकाबला बांग्लादेश से होगा। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।